Hello guys, welcome back to my channel. कैसे हैं आप लोग, कमेंट करके बताइएगा ज़रूर। तो गाइस आज का व्लॉग होने वाला है काफ़ी इंटरेस्टिंग, क्योंकि जो मैंने अपने प्रीवियस व्लॉग में आप लोगों के साथ बेबी की स्वेटर शेयर की थी, आज मैं उसी बेबी ड्रेस के साथ के लिए एक टोपी बना रही हूँ। आई होप आपको ये टोपी अच्छी लगेगी। तो ये वाली टोपी बनाना काफ़ी ज़्यादा सिंपल है। कुछ लोग तीन सिलाइयों का यूज़ करके गोल टोपी बनाते हैं, मतलब कि इस तरीके से स्पेस नहीं रखते हैं। मुझे वो अच्छा नहीं लगता है, उसमें का धागा काफ़ी उलझ जाता है, मुझे अच्छा नहीं लगता है। तो मैं दो सिलाइयों पे बनाना ही प्रेफर करती हूँ। आप लोगों को जैसे अच्छे लगता है, जैसे कंफर्टेबल हो आप आप वैसे बनाइएगा। मुझे ऐसा ठीक लगता है, तो आप लोग भी अपनी मर्ज़ी से बनाइएगा। तो देखिए मैं आपको एक ओवरव्यू दे देती हूँ। पहले हमने यहाँ पे फंदे डाले हैं इसमें अस्सी, उसके बाद हमने तीन सिलाइयाँ उल्टी उल्टी बुन ली है, फिर थोड़ा सा स्पेस इधर दो सिलाइयाँ बनाई है, फिर हमने ये डिज़ाइन बनाया। देखिए ये कितना सिंपल है। पहले एक हमने पिंक, फिर एक ग्रीन, एक पिंक, एक ग्रीन। ओके, एक सिलाई ये होगी, दूसरी में हमने पूरी पिंक बना ली है। फिर उसके नेक्स्ट में जहाँ पहले हमने ग्रीन बनाया था वहाँ पिंक बनाएंगे। और इस तरीके का एक बिल्कुल इजी और सिंपल डिज़ाइन बन के रेडी हो जाएगा, पर बहुत ज़्यादा ही अट्रैक्टिव होगा ये डिज़ाइन। तो देखिए ये वही वाला डिज़ाइन है जो हमने स्वेटर में निकाला था, अगर आपको ध्यान हो तो। ये देखिए ये वाला डिज़ाइन ही है। यहाँ पे पर फ़र्क इतना है, वहाँ पे थोड़ा छोटा था क्योंकि वहाँ पे उतनी ही कैपेबिलिटी थी कि उतना ही निकाल सकते थे। यहाँ पे थोड़ा सा बड़ा हुआ है। वहाँ पे हमने पांच फंदे बनाए थे ये, यहाँ हमने ये इसका बेस सेवन फंदों का लिया है, बाकी कोई डिफरेंस नहीं है। तो ये देखिए ऊपर भी हमने इस तरीके का ही बनाया है। तो यहाँ का, यहाँ से आगे का प्रोसेस मैं आपको अभी बताऊंगी कि अब हम इसे गोल कैसे बनाना है। तो चलिए करते हैं स्टार्ट। गाइस चलिए करते हैं स्टार्ट। ये देखिए मैंने आठ फंदे बना लिए हैं। अब हम यहाँ पे एक स्टेप करेंगे, इसको आप थोड़ा ध्यान से समझिएगा। यहाँ पे मैंने तीन फंदों से एक फंदा बनाना है। ये देखिए इस तरीके से, ये देखिए आपको शायद फर्स्ट टाइम में समझ नहीं आएगा, पर उसके बाद आपको समझ आ जाएगा मैं आपको क्या बताना चाह रही हूँ। देखिए एक बार फिर से बताती हूँ।
जो यहाँ वाला फंदा है इसको इधर करेंगे, जो ये सेकंड वाला था इसको फ़र्स्ट में लेके आएँगे। ये देखिए, जो स्वेटर में वी शेप का गला बनता है वो भी इसी प्रोसेस से बनता है, यही उसका भी पैटर्न होता है। थोड़ा हार्ड है शायद फंदा, तो टाइम लग रहा है। ये देखिए, यहाँ हमने आठ बुने हैं, यहाँ हम तेरह बनाएँगे, फिर बताऊँगी। तो देखिए मैंने तेरह फंदे बना लिए हैं। यहाँ पे मैं आपको फिर से बताऊँगी, ये सेकंड वाला फंदा है इसको उधर लेके जाना है और जो यहाँ का सेकंड था उसको फ़र्स्ट बनाना है। फिर इस तरीके से तीन फंदे बिल्कुल ध्यान से एक साथ बनाने हैं इस तरीके से। I hope आपको समझ आ गया होगा, मैं कंप्लीट करके बताती हूँ अब। तो गाइज़ ये देखिए, इस पैटर्न को फॉलो करते हुए हमने पूरी सिलाई बना ली है। अब बैक वाली साइड हमें कुछ नहीं करना है, बस इस तरीके से बिल्कुल सीधी सिलाई ही बनानी है। मैं इस सीधी सिलाई को कंप्लीट करके आपको फिर से बताऊंगी कि आपको नेक्स्ट स्टेप में क्या करना है। तो गाइज़ ये देखिए, मैंने बैक साइड से भी बना ली है ये सिलाई। अब हम नेक्स्ट स्टेप करते हैं कंटिन्यू। तो देखिए, दो तीन चार पाँच छ सात, सेवन था। तो यहाँ पे हमारा पहले वाला फंदा था, तो हमें इसको फिर से अरेंज करना है। ये देखिए, इस तरीके से डाल देंगे। ये देखिए, तीन का बना दिया एक। इसी प्रोसेस को हम रिपीट करेंगे। अब मैं आपको इसको कंप्लीट करके ही बताती हूँ। तो गाइज़ ये लीजिए, मैंने कर दिया है कंप्लीट। ये देख सकते हैं आप कितना सुंदर लग रहा है ये डिज़ाइन। अब आप लोग चाहे तो यहाँ से धागा काट के इसको सिलाई की हेल्प से भी सिल सकते हैं ताकि इसमें गोल सी शेप बन जाए, पर मैं ऐसा नहीं करूँगी। मैं सबसे पहले तो जो ये फंदे हैं इनको टू टाइप में डिवाइड करूँगी इस तरीके से, फिर दूसरी सिलाई से मैं यहाँ से सिला दूँगी। ये देखिए गाइस, मैंने कर दिया है दो साइड, मुझे मिली नहीं कोई दूसरी सिलाई, फिर मैंने यही उठा दी। देखिए इस तरीके से दो फंदों को साथ बनाना है, फिर यहाँ से बंद करना है। तो गाइज़ मेरा जो आज का व्लॉग था, बस यहीं तक का था, क्योंकि काफ़ी ज़्यादा टाइम हो जाता है, वीडियो लंबी होती है, फिर थोड़ी प्रॉब्लम हो जाती है आप लोगों को। तो थैंक यू फॉर वॉचिंग अब मैं आपसे मिलती हूँ अपने नेक्स्ट व्लॉग में। उसमें मैं आपको अपनी जो ये टोपी बनाई है हम लोगों ने तो इसकी स्टिचिंग करना बताऊँगी। थैंक यू फॉर वॉचिंग ये देखिए गाइस कितनी सुंदर है। मिलते हैं नेक्स्ट व्लॉग में नेक्स्ट टॉपिक के साथ। बाय।